नमस्कार, स्वागत है एक नई वीडियो में। फ्राइडे के दिन छुट्टी है, टाइम है, तो आइए कुछ एनालिसिस करें। आज हम जानेंगे IEX यानी Indian Energy Exchange के बारे में। डिटेल में देखते हैं क्या करता है, क्या इसमें Problems आ रही है और क्या इसका फ्यूचर है। देखिए IEX करता क्या है, अगर आपको मेजरली समझना है तो जैसे एनएसई है, नेशनल स्टॉक एक्सचेंज, बीएसई है, बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज, वैसे ही वो एक्सचेंज जहां एनर्जी खरीदी बेची जाती है। मान लीजिए एनटीपीसी ने पावर बनाई, ओएनजीसी ने बनाई, महाराष्ट्र ने बोला हमको इतनी एनर्जी चाहिए, हमको बिजली की ज़्यादा ज़रूरत है, खरीदनी है बेचनी है, तो यहीं पे प्राइस डिस्कवरी होती है। तो ज़रूरत पड़ी तो व्हाइट बोर्ड भी खोलेंगे, बट आपको मेजोरिटी समझ में आ गया हो कि ये एक्सचेंज है जहाँ पे बिजली, एनर्जी, electricity खरीदी जाती है, बेची जाती है। 2008 में बनी थी, पुरानी कंपनी है। और देखिए इंडिया में फ़िलहाल तीन ही कंपनियां हैं, तीन ही एक्सचेंज है जहां एनर्जी की खरीदी बेची होती है। उसमें सबसे बड़ा है IEX, जिसके बारे में हम जानेंगे, जहां आपको अक्सर मोनोपोली मोनोपोली कहानी बनेगी। दूसरा आ जाता है पावर एक्सचेंज ऑफ इंडिया और तीसरा है Hindustan power exchange of India. तो जो पावर एक्सचेंज ऑफ इंडिया है वो वो भी 2008 के आसपास का ही बना है, बहुत थोड़ा सा मार्केट कंज्यूम करता है। लेकिन जो हिंदुस्तान पावर है वो पिछले साल या उससे पहले 2022 में ही बना हुआ है। तो उस इन दोनों के पास कुछ खास मार्केट नहीं है, तो मेजॉरिटी जो है IEX के पास ही है। तो देखते हैं IEX की, देखिए शुरुआत करेंगे हम इन्वेस्टर प्रेजेंटेशन से। तो IEX में ना सिर्फ एनर्जी नहीं है, इसके अंदर गैस भी है और कार्बन एक्सचेंज भी है, बट वो अभी उतना सिग्निफिकेंट नहीं है, आगे चल के बड़े होंगे। तो electricity जनरेशन में देखेंगे कि दिसंबर 2023 यानी साल के ख़त्म होने तक टोटल गीगावाट कैपेसिटी कितनी थी, 428। इसमें कोल गैप कोल का था वो कितना था, 240। एक साथ ये याद रखिए ये सब गीगावाट में है। कोल का परसेंटेज कितना है, हाइड्रो एनर्जी कितनी है, रिन्यूएबल हाइड्रो कितनी है, इन सब के डिटेल लिखे। और एफ आई यानी 2030 का प्रोजेक्शन भी लिखा हुआ है, जो अभी दो सौ चार सौ अट्ठाईस गीगावाट है वो 2030 में बढ़ के 817 हो जाएगी। तो एनर्जी आएगी ही आएगी। देखिए 1 करोड़ प्रोग्राम चल रहे हैं गवर्नमेंट के, आप ना भी उसको जानिए, कोई एक्सपर्ट नहीं है, लेकिन आप अपने मन में सोचिए क्या आने वाले दिनों में और ज़्यादा बिजली की यूज़ पड़ेगी, क्या गर्मियों में ज़्यादा एसी, क्या सर्दियों में ज़्यादा हीटर्स, जितनी इंडस्ट्री लगी तो होम बात हो गई, अब आते हैं इंडस्ट्रीज़ में, जितनी इंडस्ट्रीज फैक्ट्री लगेंगी, इतने मेक इन इंडिया के कैंपेन चल रहे हैं, semiconductors, steel factories, IT companies, जितने भी मैन्युफैक्चरिंग पावर सर्विस लगेंगे, चाहे आपका वो डेटा स्टोरेज ही क्यों ना हो, डेटा वेयरहाउस क्यों ना हो, electricity हर जगह चाहिए। अगर electricity नहीं, ग्रोथ नहीं। तो टोटल 428 गीगावाट में से 240 यानी आधे के बराबर तो सिर्फ हम थर्मल एनर्जी ही लेते हैं। रिन्यूएबल 134 गीगावाट पे रहे, हाइड्रो 47 पे रहे, सिर्फ 7 गीगावाट न्यूक्लियर बेस पर है। मेरे पर्सनल ओपिनियन में इसको बढ़ाना चाहिए, बट स्टिल इंडिया में न्यूक्लियर को लेकर वैसे भी बहुत ज़्यादा एक्टिविज्म हो जाता है। उसमें से देखिए 220 गीगावाट जो है वो प्राइवेट है, 102 सेंट्रल गवर्नमेंट के पास है और 106 स्टेट गवर्नमेंट के ओन करती है उनको। अगर आप एनर्जी को देखेंगे तो उसको हम डिवाइड कर सकते हैं लॉन्ग टर्म और शॉर्ट टर्म कॉन्ट्रैक्ट्स में। जो लॉन्ग टर्म कॉन्ट्रैक्ट्स होते हैं वो जो 86% होते हैं वो 25 साल, 20 साल, 25 साल के लिए लॉन्ग टर्म पावर, ये पीपीए मतलब पावर परचेज एग्रीमेंट, ये लॉन्ग टर्म पे एग्रीमेंट होते हैं। आ, ये ट्रेड नहीं होते, IEX का इनसे कोई लेना देना नहीं है। वो चाहते हैं कि इसमें भी आए बट अभी बहुत दूर की कौड़ी है। अब उसके अलावा जो शॉर्ट टर्म्स होते हैं उसमें बायलेटरल एक साल के होते हैं और सबसे आ जाता है जो सबसे इंपॉर्टेंट वो है एक्सचेंज, रियल टाइम मार्केट। इसके अंदर बहुत सारे कैटेगरीज हैं, day ahead market, real time, तुरंत बिजली चाहिए आपने खरीद बेच ली, आ, कल के लिए खरीद ली, Day-Ahead Market, अभी के लिए खरीद ली, प्राइस सर्टिफिकेट्स, ये काम जो होता है ये सारा का सारा होता है IEX। तो IEX इसी में से है और थोड़ा बहुत डीएसएम में से है, बट मेजोरिटी 100% में से सिर्फ 7% का ही खेल है। जो IEX को स्पेशल बनाता है बाकी एक्सचेंज से वो ये कि इसके पास सबसे ज़्यादा पार्टिसिपेंट्स हैं, चाहे वो कमर्शियल इंडस्ट्रीज हों, रजिस्टर्ड पार्टिसिपेंट्स हो, जनरेटर हो, डिस्कॉम्स, ई सर्टिफिकेट्स देते हैं जो एनर्जी प्रोवाइड करते हैं। खरीदने बेचने दोनों वाले पार्टिसिपेंट सबसे ज़्यादा IEX के पास ही हैं। तो अगर हम IEX का मार्केट सेगमेंट देखें, याद रखिए शॉर्ट टर्म trading होती है, उसके अंदर भी मल्टीपल सेगमेंट्स थे। उसमें आप देखोगे इंटीग्रेटेड डैम मतलब Day-Ahead Market और टैम जैम और आरईसी मतलब Renewable Energy सर्टिफिकेट्स। तो इस तरह के मार्केट्स जो हैं वो पूरी तरीके से IEX में होते हैं। IEX को मोनोपोली इसीलिए कहा जाता है कि ऑलमोस्ट 90 टू 100% जो है जितने भी डैम कैटेगरी में Day-Ahead Market है या रियल टाइम मार्केट है वो IEX पर ही ट्रेड होता है, खरीदा बेचा जाता है। तो हाल फिलहाल में दूसरे एक्सचेंज ने थोड़ा सा पेस पकड़ा है, लेकिन ओवरऑल कैपेसिटी में वो अभी भी कम है। अगर Day-Ahead Market देखें तो 52% जो है IEX का वहाँ से revenue आता है, लेकिन वो घट के अब हो गया 48। तो वहाँ पे कुछ पॉइंट्स उनके आ गए हैं। ग्रीन एनर्जी 6 से घट के 3% हो गई है, लेकिन रियल टाइम मार्केट जो तुरंत बिजली चाहिए होती है वहाँ पे देखिए आप अट्ठाईस, छब्बीस से अट्ठाईस परसेंट का गेन कर चुके हैं, यानी कि Term Ahead Market में वो 10 से बढ़ के 14% पे आ गए। सर्टिफिकेट इश्यूज में वो छः से सत्रह सात परसेंट पर हैं, तो वहाँ भी इंक्रीज है। लेकिन आपको ध्यान देना है वॉल्यूम पे, जो पहले जो था वो 70.7 था, अब वो बढ़ के 70 ऑलमोस्ट 80 बिजनेस यूनिट्स हो चुके हैं। और IEX का revenue कहाँ से आता है? ट्रांजैक्शन फीस। जो भी ट्रांजैक्शन फीस होती है, ट्रांजैक्शन पेस होते हैं, जितना ऐसा समझिए कि जब आप B S E N S E पे आप करते हो तो जो ब्रोकरेज जो होती है वही वो एक्सचेंज की अर्निंग होती है। इस तरीके से ट्रांजैक्शन फीस ही अर्निंग का सोर्स है IEX का। तो IEX को क्या डिफरेंट बनाता है? ये कि ये कंपनी बहुत डायनेमिक है और बहुत ही कस्टमर सेंट्रिक है, क्विकली अडेप्ट करती है, नए ऑप्शंस लाती है और नए-नए तरीके के ऑप्शंस प्रोवाइड करते हैं। नया तरीके का आपको एक, एक कस्टमर एक्सपीरियंस मैटर करता है। तो कस्टमर सेंट्रिक है, चाहे डिजिटल एक्सपीरियंस है वो सुधारते हैं, ईजी बिडिंग करते हैं, कुछ ऑटोमेशन करते हैं और कुछ जहाँ ये अपना इनसाइट्स वगैरह भी देखते हैं। अगर आप चल के देखोगे आप तो किस तरह इनका इंटरेक्शन प्लेस होता है, वो बहुत ही रोबस्ट मैकेनिज्म है और बहुत ईजी फैसिलिटीज़ आपको प्रोवाइड करते हैं, यहाँ देखना पड़ेगा। और उसके बाद है कि इन्होंने अपनी एकेडमी भी स्टार्ट की है जहाँ ये जहाँ ये स्किलिंग करती हैं प्रोफेशनल्स की। इसके अलावा इन्होंने पावर एक्स जो एक प्राइस इंडेक्स है उसको भी इन्होंने लॉन्च किया है, जो Day ahead market या रियल टाइम मार्केट में ट्रेड करते हैं वो उससे देख सकते हैं। इसके अलावा उन्होंने एनर्जेक्स भी, इन्होंने एक वेब बेस्ड बिडिंग प्लेटफॉर्म बनाया है। तो देखिए डायनामिक कंपनी है, एडवांस कंपनी है, ऐसा नहीं कि कुछ प्रॉब्लम आया तो बैठ गई। बट ये तो हो गई अच्छी बात है। अब डिस्कस करते हैं इसकी Problems पे। तो Problems जब भी इसकी डिस्कस होती है, आपने सुना होगा एक टर्म आता है market coupling. Market coupling अगर आपको नहीं पता तो बेसिकली अगर मैं सिंपल तरीके से आपको समझाऊं तो एक यूनिफाइड मार्केट प्लेस बनाने की आ, कोशिश है किसकी, ministry of power. Ministry of power ने एक आ, उनके पास एक और एक, एक कमीशन है जिसको CERC कहते हैं, कहते हैं सेंट्रल electricity रेगुलेटरी कमीशन। इनको कहा गया है कि आप एक प्रोसेस बनाइए market coupling के लिए। तो बेसिकली एक, एक यूनिफाइड मार्केट प्लेस बनाएंगे जहां multiple different states energy providers वहां पे आके अपना प्राइस डिस्कवरी होगी। देखिए प्राइस डिस्कवरी कैसा होता है, हाँ एक काम करते हैं व्हाइट बोर्ड खोल लेते हैं। तो हमको पता है किस तरीके से सप्लाई और डिमांड का गेम होता है। जहां सप्लाई डिमांड मीट करती है वही प्राइस हमारा डिस्कवर करता है। अगर सप्लाई ऊपर मूव हो गई, कम हो गई तो प्राइस बढ़ जाएगा, अगर वो सप्लाई ज़्यादा हो गई तो उस तरीके से प्राइस ऊपर या तो या तो प्राइस बढ़ जाएगा या प्राइस घट जाएगा, इस तरह से होता है। तो बेसिकली सप्लाई और डिमांड का गेम होता है, इसी से प्राइस डिस्कवरी होती है। जब भी आप share market में जाते हैं तो प्राइस इसका कैसे मूव करता है, सप्लाई डिमांड से। share market छोड़िए, अगर आप सब्जी मंडी में भी जा रहे हैं, आलू की किल्लत हो जाती है, प्याज की किल्लत हो जाती है तो प्राइस का दाम बढ़ जाता है, नई खेप आ जाती है, प्राइस का दाम कम हो जाता है। तो सप्लाई डिमांड से ही मार्केट जो प्राइस डिस्कवरी है वो इसी से होती है। यही काम IEX पे होता है। अब CERC क्या कहता है, अब CERC का कहना है कि वो बनाएंगे एक अथॉरिटी, एक अथॉरिटी बनाएंगे जिसका काम क्या होगा, प्राइस डिस्कवरी काम होगा। तो अब CERC को कहा गया है कि वो एक अपना एक, एक एग्रीगेटर बनाए। वो क्या करेगा, वो डिफरेंट टाइप के जितने भी बाय ऑर्डर सेल ऑर्डर आएंगे, देखिए मान लीजिए ONGC ने एनर्जी प्रोवाइड की, मान लीजिए कि NTPC ने बिजली अपनी बनाई, वो बिजली अपनी देगा। और फिर जो सेलर्स होंगे, मान लीजिए कि UPPCL है, उनको बिजली चाहिए, महाराष्ट्र है, कर्नाटक गवर्नमेंट है, उनको बिजली चाहिए, वो क्या करेंगे, वो बाय ऑर्डर और सेल ऑर्डर, यही होता ही है, एक प्रोवाइड, एक बायर होता है और एक सेलर होता है। आ, इन्होंने अपने एनर्जी प्रोवाइड की और UPPSL, UPPCL ने अपनी बिड लगाई, कर्नाटक इलेक्ट्रिक कमीशन ने अपनी बिड लगाई। अब इस तरह की बिड्स का जो होगी वो बेसिकली सप्लाई डिमांड का होगी। बट अब IEX की जगह, पहले ये IEX पे होता था, एक्सचेंज पे होता था, अब इनका कहना है कि एग्रीगेटर होगा, वो डिसाइड करेगा कि उसका प्राइस जो है वो क्या होना चाहिए। यानी कि अब जो डिसाइडिंग पावर थी, जो जो प्राइस वैल्यू डिस्कवरी थी, वो IEX पे ना होके एग्रीगेटर पे डिसाइड होगी। मान लीजिए यहाँ पे डिसाइड होता है कि पाँच रुपये पर यूनिट जाएगा, तो ये डिसाइड करेगा कि पाँच रुपये पर यूनिट होगा, और फिर वो उस सारे order buy order sell meet करेंगे, और फिर वो जो बेस्ट मैच होगा वो उसको प्रोवाइड करेगा electricity.
थ्योरी में अच्छा है, बट क्या ये पॉसिबल है? अगेन देखेंगे आगे चल के कि होता है कि नहीं होता है। तो बेसिकली IEX के साथ इशू क्या है कि ये अब एक्सचेंज से घटकर अब एक, एक काइंड ऑफ ब्रोकर की तरह बन जाएगा। अगर जैसे अगर हम करंट मार्केट में देखते हैं, एनएसई पे प्राइस डिस्कवरी होती है, बीएसई पे प्राइस डिस्कवरी होती है, वही होती है, लेकिन उसको आप परचेज कैसे करते हो? आप ज़ेरोधा के साथ परचेज करते हो। आप अपस्टॉक्स, पेटीएम मनी, मोतीलाल ओसवाल, जहाँ पे आपने अपना डीमैट अकाउंट खुलवाया है उसकी तरह उससे परचेज करते हो। यहाँ से ऑर्डर जाता है और फिर वही आता है आपके पास। प्राइस डिस्कवरी कहीं और होती है। सिमिलरली यही कहानी है, इसीलिए कहा जा रहा है कि जब Market Coupling का प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगा और वो वन ग्रिड अपना जो एक देश एक प्राइस जो अपना मैकेनिज्म लगाना चाहती है गवर्नमेंट, वो होगी। मेरे को लगता होगा, बट होगा तो वेल गुड। इसमें IEX का कहना है कि भैया क्योंकि इनकी मोनोपोली जा रही है तो ये कहेंगे कि स्टेप बाय स्टेप इसको इम्प्लीमेंट किया जाए, और जहाँ बाकी एक्सचेंज है जिनकी ना के बराबर है वो कह रहे हैं कि एक साथ इंप्लीमेंट किया जाए। दोनों तरफ से आएंगे, अभी ये लागू नहीं हुआ है लेकिन इसी का रिस्क है। यही न्यूज़ हर दस दिन, हर महीने, दो महीने के बाद आपको सुनाई जाएगी और शेयर की पिटाई होती जाएगी। तो अब IEX को लूज़ करने के लिए सब कुछ है, क्योंकि ये हंड्रेड परसेंट बैठे हुए हैं, मोनोपोली पे बैठे हुए हैं, बेस्ट सर्विस प्रोवाइड करते हैं, तो इनके पास लूज़ करने के लिए बहुत है। और जो दूसरे एक्सचेंज है, हिंदुस्तान पावर और पावर एक्सचेंज, उनके पास न के बराबर मार्केट है, एक परसेंट भी नहीं है, तो उनके पास गेन करने के लिए बहुत है। देखिए क्या होता है कि जब आपकी सैलरी, मान लीजिए जब आप किसी भी जॉब में जा रहे हैं तो आपकी सैलरी दस हज़ार से स्टार्ट होगी, लेकिन दस हज़ार से बढ़ने के जो चांसेस है वो बहुत तेज हो जाएंगे। दस से बीस बहुत तेज हो जाएगा, बीस से तीस बहुत तेज हो जाएगा। लेकिन मान लीजिए आपकी सैलरी मान ले मान लीजिए कि एक, एक लाख या दस लाख के करीब पहुंच गई, वहां से बीस लाख होने में इश्यू आएगा। तो IEX के पास लूज करने के लिए बहुत है, और जिनकी सेल्स revenue अभी न के बराबर है उनकी अर्निंग्स डबल हो जाएगी, वो ज़्यादा मार्केट गेन करेंगे। उनके पास गेन करने के लिए बहुत कुछ है। लेकिन अभी यहाँ कहानी ख़त्म नहीं, कहानी यह है कि क्या जो दोनों एक्सचेंज हैं वो इतने काबिल हैं कि वो IEX का एनर्जी ट्रेड ले ले। देखिए IEX जहाँ अभी ये बाकी जो एक्सचेंज है दोनों, वो अभी एनर्जी के लिए लड़ रहे हैं कि कहाँ उन्हें electricity मिले। IEX गैस एक्सचेंज ओपन कर चुका है और कार्बन एक्सचेंज भी ओपन कर चुका है। ये और आगे की सुन रहे हैं। ये इनका मानना है कि जो गैस है, जैसे Adani gas, total Adani total gas, ONGC, GAIL, इस तरह के जो गैस प्रोवाइडर्स हैं, ये गैस प्रोवाइड करते हैं, फिर इनकी भी बिडिंग होती है और बाइंग सेलिंग होती है। तो ये इंटरनेशनल ये गैस एक्सचेंज बना चुके हैं, कार्बन एक्सचेंज बना चुके हैं। तो ये दो कदम दस कदम आगे चल रहे हैं, दूसरे तो अभी इस मामले में सोच भी नहीं रहे हैं। तो अब पॉइंट ये है कि अब जो आप एक्सचेंज से आप काइंड ऑफ ब्रोकर बन गए हैं, बन गए नहीं, मतलब बन जाएंगे, तो क्या आपके साथ होगा? तो ये एक रिस्क है, बट अगेन आपके ऊपर है कि आप कौन सा ब्रोकर यूज़ करते हो, वो कैसी सर्विस देता है, उसके ऊपर भी डिपेंड करना पड़ता है। बहुत सारे लोकल ब्रोकर्स होते हैं जो आपके सिटी में होते हैं, लेकिन वो दूसरी सिटी में नहीं होते। तो उस तरीके से डिपेंड करेगा कि कौन बनेगा। अगर आप एंजल वन यूज़ करते हैं तो एंजल वन की आज से चार पाँच साल पहले आप अगर मोबाइल ऐप देख लेते तो निहायती घटिया मोबाइल ऐप होती थी, विंडोज़ 98 ऐप्स की याद दिलाती थी, जो चलती नहीं थी, बेढंगी थी। अब उन्होंने बहुत ही डायनामिक, बहुत ही क्लियर, क्लीन, बहुत ही इंट्यूटिव यूआई के साथ बनाई है। उसी तरीके से उन्होंने मार्केट शेयर गेन किया है। ज़ेरोधा, ज़ेरोधा शुरू से ही अपने यूआई और अपने यूज़र एक्सपीरियंस के लिए फेमस था। फिलहाल तीन चार महीने से बहुत ही घटिया एक्सपीरियंस चल रहा है, नो डाउट, बट एक लंबे टाइम में ज़ेरोधा ने जो अपने पोजीशन बनाई थी वो सिर्फ और सिर्फ अपने अच्छे यूआई के साथ बनाई थी। सिर्फ मुंह से उसका प्रचार होता था, जहां जो यूज़र था यूज़ करता था उसको अच्छा लगता था, फिर वो आगे प्रोवाइड करता था कि हाँ अच्छा फीडबैक है, अच्छा ब्रोकर है, अच्छा प्लेटफॉर्म है, अच्छा एक्सपीरियंस है। वही बिका और आज चल के वो नंबर वन। अब ग्रो ने उसको जरूर हटा दिया है, बट ग्रो ने बहुत सारे तिगड़म लगाए हैं जहां वो चार्जेस उन्होंने कम कर दी हैं मार्केट बढ़ाने के लिए। लेकिन फ़ायदा किसको है? अभी भी फ़ायदा ज़ेरोधा को ही है। तो आपको देखना होगा कि क्या IEX वो एक्सपीरियंस दे पाएगा कि वो अपना मार्केट बचा पाए। जो मार्केट प्रोवाइडर्स हैं, देखिए भले ही प्राइस डिस्कवरी एग्रीगेटर पे करे, लेकिन बायर सेलर्स कहाँ आएंगे? वो तो किसी ब्रोकर के थ्रू आएंगे, ऑब्वियस सी बात है। तो जब सबसे ज़्यादा पार्टिसिपेंट्स IEX के पास हैं और सेम प्राइस डिस्कवरी यहाँ पर मान लीजिए सेम प्राइस डिस्कवरी हो रही है, चाहे वो आप IEX से लीजिए, चाहे हिंदुस्तान पावर से लीजिए या पावर एक्सचेंज से लीजिए, जो बेस्ट प्रोवाइड कराएगा एक्सपीरियंस सर्विस उसी के पास जाएगा जब सेम ही यूनिट परचेज करनी है तो। तो डिपेंड करेगा कि कौन कैसा एक्सपीरियंस प्रोवाइड करता है। यहाँ IEX के पास एक एडवांटेज है। देखिए मैं बिल्कुल नहीं बोल रहा हूँ कि आपको बाय करना है सेल करना है, सिर्फ एक आ, समझने की कोशिश है कि किस तरीके से IEX के साथ प्रॉब्लम है, क्या इश्यू है, क्या होता है Market Coupling और CERC का क्या रोल है। हाँ, कितना ये टिकेगा ये भी एक कंडीशन है। मान लीजिए एग्रीगेटर ने तय किया कि ONGC की जो बिजली है वो टेन दस रुपये पर यूनिट ही बिकेगी। अब ONGC को वो वो घाटे में पड़ रही है, मान लीजिए ONGC जो प्रोड्यूस कर रहा है वही बारह में कर रहा है, तो वो दस में क्यों बेचेगा? तो हो सकता है कि वो दस में ना बेचे, तो इसमें आगे चल के और Problems भी आएंगी, बट वो आगे देखा जाएगा, Problems आएंगी तभी सॉल्व होंगी। देखिए Problems आती सॉल्व आती, यही लाइफ है, यही कंपनीज है, तो ये भी आएगी। तो देखना ये होगा कि क्या जो मार्केट पार्टी, जो बायर सेलर्स हैं उनका पार्टिसिपेशन भी होता है। अब जो सबसे दो एंटिटी जो सबसे उछल उछल के इसको सपोर्ट कर रही हैं, वो ऑब्वियस सी बात है दो छोटे एक्सचेंज हैं जिनके पास मार्केट सेगमेंट नहीं है। इसके अलावा क्या बहुत लोगों में ऐसा एंथुसियाज्म है? नहीं, ऐसा कुछ खास नहीं है। बट हाँ, देखा जाएगा। और अगेन जैसे मैंने पहले भी बोला था कि अगर कोई गवर्नमेंट है जो अपने फैसले लेके वापस ले लेती है तो वो यही करंट गवर्नमेंट है। चाहे वो फार्म लॉज हों, चाहे वो सी एन आर सी हो, चाहे वो अभी रिसेंटली भारतीय न्याय संहिता में उन्होंने हिट एंड रन के लिए एक लॉ लेके आए थे, दो दिन हड़ताल चली, वो वापस ले लिया। तो अगर कोई गवर्नमेंट बैक ट्रैक कर सकती है अपने लिए फैसले को तो वो करंट गवर्नमेंट ही है। तो अब देखना होगा कि इस तरह से मार्केट का रिएक्शन होगा, कब ये लागू होगा। अभी सिर्फ बातें हैं, जब अप्लाई होगा तो अप्लाई होगा। बट अगेन IEX के पास लूज करने के लिए बहुत है, आ, लेकिन फिर भी ज़्यादा होगा। और अगर लॉन्ग टर्म मार्केट्स में भी आ गए या और भी मीडियम टर्म मार्केट्स में आ गए तो IEX के पास गेन करने के लिए भी बहुत है। तो अगर IEX के पास गेन करने के लिए, लूज करने के लिए भी है, तो रिस्क हमको पता होना चाहिए, रिवॉर्ड हमको पता होना चाहिए, और ये पता होना चाहिए कि यही न्यूज़ आपको हर चार दिन के बाद, हर दस दिन के बाद, बीस दिन के बाद आपको सुनाई जाएगी और आप मार्केट रिएक्ट करेगा। IEX के क्वार्टरली रिजल्ट्स आ चुके हैं Q3 के, और Q3 के रिजल्ट्स कितने अच्छे रिजल्ट्स है, कोई कोई भी खराबी नहीं है। देखिए सेल्स भी बढ़ी है, quarter on quarter, year on year दोनों बढ़ी है। ईयर ऑन ईयर पंद्रह परसेंट का गेन है। इबिटा देखेंगे 99.9 है, ईयर ऑन ईयर 20% का गेन है। नेट प्रॉफिट में भी गेन है 26% का ईयर ऑन ईयर। सारी values quarter on quarter, year on year दोनों बेटर है। हम इसको आगे चल के और भी देखते हैं, बट IEX को आप देखोगे, हम इसको कंपेयर करते हैं बाकी एक्सचेंजेस के साथ, तो 36 का अभी इसका स्टॉक पी है और इंडस्ट्री का पी 37 है। बट अगर आप इसको कंपेयर करोगे इसके पीयर्स के साथ, पीयर्स देखिए इसका है नहीं, बट जैसे बीएसई आप इसको पीयर मान लो, तो 82.52 पे वो ट्रेड कर रहा है। एमसीएक्स है 366 पे ट्रेड कर रहा है। तो ऐसा नहीं है कि एक्सचेंजेस के साथ दिक्कत है। दो तरीके के अभी एक्सचेंज है जो ट्रेड हो रहे हैं, बीएसई एनएसई हो नहीं रहा है, जब होगा तब देखा जाएगा। तो दोनों जो है बहुत ही हाईली हाई पीई पे चल रहे हैं, लेकिन IEX उतना नहीं चल रहा है। तो क्वार्टरली रिजल्ट हम पहले ही देख चुके हैं। अब हमको जो उसमें जो हम नहीं देख पाए वो ये था कि ऑपरेटिंग प्रॉफिट 115 करोड़ की सेल की है, ये रिकॉर्ड तोड़ सेल है, कभी इतनी नहीं की। दिसंबर 2021 में 114 करोड़ की जरूर सेल की थी। ऑपरेटिंग प्रॉफिट 98 करोड़ था, अभी 100 करोड़ है। कभी भी इसने अपने नंबर खराब पोस्ट नहीं किए। बीच में इसका ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन जरूर गया था, लेकिन मार्केट की डिमांड, एनर्जी की डिमांड हमेशा बनी रहेगी, एक खास तौर से इंडिया जैसे देश में। 87% ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन, जहां लोग बीस तीस परसेंट पे बहुत अच्छा मानते हैं, एट्टी एट्टी सेवन, एट्टी एट, देखिए यहाँ से बहुत ज़्यादा गेन नहीं हो सकता। अगर आपका पहले ही मार्केट, आपका जो ऑपरेटिंग प्रॉफिट है 80 के ऊपर है, तो आप ये मत समझिए कि quarter on quarter, year on year वो बढ़ता रहेगा। वो मेंटेन करता है तो भी बहुत अच्छी बात है। फिलहाल क्वार्टर ऑन क्वार्टर 85 से 87 पे गया है और ईयर ऑन ईयर 83 से 87 पे गया है, और अदर इनकम भी थोड़ी सी जुड़ी है। तो नेट प्रॉफिट बिफोर टैक्स और नेट प्रॉफिट अब तक का सबसे बेस्ट है, कोई भी दिक्कत नहीं है। अब इन्वेस्टर्स के साथ में आते हैं तो देखेंगे कि ना यहाँ पर जो एक नेगेटिव चीज़ है वो ये है पब्लिक की, पब्लिक ही बन के बैठ गई है प्रमोटर। 60% जो इसके शेयर्स हैं वो पब्लिक के पास है। अब पब्लिक में सिर्फ रिटेलर्स ही नहीं है, अगर आप देखोगे तो D P V L ventures, Dalmia cement Bharat और डालमिया पावर, इनके पास भी बड़े-बड़े चंक्स हैं, बट स्टिल पब्लिक के पास अभी भी है। जो स्टॉक स्प्लिट के बाद जो इसमें मोमेंटम गेन हुआ ना वो अलग ही था। तो अगर आप देखोगे कि कहाँ इसके स्टॉक स्प्लिट से पहले आप, आ, 2 लाख, 3 लाख, 4 लाख शेयर होल्डर्स थे, वो एकदम से जंप करके 12 लाख पहुंचे और आज 15 लाख के आसपास है। लेकिन हाँ, 17 लाख तक पहुंचे थे, फिर वहां से डिक्लाइन हुए। तो जब ज़्यादा नंबर ऑफ शेयर होल्डर्स हैं और पब्लिक ही मेजॉरिटी शेयर होल्डर है, तो मार्केट पे कुछ भी न्यूज़ आती है ना तो बहुत तेज़ रिएक्शन आता है। क्यों? क्योंकि सबको घ-, डर लगता है और सबसे तेज़ जो भगदड़ मचाते हैं वो रिटेलर्स ही मचाते हैं, क्योंकि हमको बेचैनी रहती है, हम उतने काम नहीं रहते, हमारा अपना पैसा है। Mutual fund, F I S, G I S, ये दूसरों के पैसे पे काम करते हैं। तो अगर हम चार्ट ओपन करते हैं IEX का ज़ेरोधा पर, तो देखते हैं कि हमने लेवल पहले ड्रॉ कर रखी है, एनालिसिस हमने पहले से ही हमने कर रखी है, हम बहुत बार शेयर कर चुके हैं। बट आप देखोगे कि ये, ये जो गैप है ये और कीमत पिटाई है, ये पावर मिनिस्ट्री से, अ, जो मिनिस्टर हैं उन्होंने बोला था कि one net, one grid one price, और इतना प्रेशर आ गया। बट क्या ये सिर्फ इसी के लिए है? अगर आप इसको डेली से वीकली बेसिस पे लगाओगे तो, अ, देखोगे कि इसने टॉप जो बनाया था वो अपना बनाया था ऑलमोस्ट, अ, हज़ार के भी उ-, अ, तीन सौ स्टॉक स्प्लिट से पहले उसका प्राइस एडजस्ट हो गया। देखिए, अ, 319 का था, बट आप इसको मेजर ले लो 300 रुपये के आसपास। तो यहाँ से जो इसकी पिटाई हुई है ये सिर्फ इसीलिए हुई है। क्या ये प्राइस इन नहीं है पहले से? ये, ये जो फॉल आया था यहाँ पे 20% का वीकली बेसिस पर, इसी न्यूज़ के लिए तो आया था। तो यही न्यूज़, अ, आपको घोल पिला के बार-बार सर्व की जाएगी और रिटेलर्स में पैनिक होता भी है। देखिए मैं रिटेलर्स को ब्लेम नहीं कर रहा हूँ, पर रिटेलर्स में पैनिक आ जाता है। तो यही न्यूज़ बार-बार आपको सुनाई जाएगी। 300 से 150 पर 120 तक आ गया सेम न्यूज़ पर, और यही न्यूज़ आपको बार-बार सुनाई जाएगी। तो क्या इसका मतलब है, कौन गेन करना चाहता है वो, वो समझे। बट ये न्यूज़ पहले से ही प्राइस इन है, आपको इस बात को ध्यान रखना है। तो सपोर्ट कहाँ है? 120 पर सपोर्ट पहले से ही बना हुआ है, हमारे पास पहले से ही इसकी एनालिसिस बनी हुई है। सपोर्ट 120 पर है, उसको ध्यान देंगे। उसके ऊपर सपोर्ट कहाँ पर है? एक सौ, एक सौ इकतालीस पर है और टा-, 152 पे ये हमने स्विंग एंजॉय भी किया है। 180 के ऊपर है। जब 180 के ऊपर जब ये चला जाएगा तो बहुत ही शार्प इसमें राइज आएगा। क्यों? अभी अगर डर है तो तब क्या होगा? अगर अभी डर है तो तब फोमो होगा, फियर ऑफ मिसिंग आउट। ये जो इतना गेन आया वॉल्यूम के साथ, ये क्यों आया? क्या ये न्यूज़ नहीं थी? ये थी, ये फोमो की न्यूज़ है सिर्फ। जहाँ रिटेलर्स को, जहाँ मार्केट को लगता है कि वो मिस कर जाएंगे, ये अपना वापस 300-400 बना देगा, वापस आ जाएंगे। तो इस तरह का ही है। और अगर हम, अ, 200 डी एम ए लगाएं, ये वीकली है, डेमा कहना गलत होगा, 200 वीकली एक्सपोनेंशियल लगाएं तो ये भी अभी ऊपर है, 132 के आसपास है। मार्केट ने 135 के आसपास क्लोज दिया है वीकली बेसिस पर, तो अभी भी ऊपर है। अगर नीचे भी जाएगा 120 तक तो हमको पता है कि यहाँ पे सपोर्ट है। तो अगर वापस हम इसको daily basis पे लगा लेते हैं तो daily basis पर हम अगर इसको लगाएं तो हमको पता है कि ये वापस 120-21 पे जा सकता है।
तो और ऊपर जाएगा तो हमको पता ही है, लेवल हमने ड्रॉ कर लिए हैं, आपको एनालिसिस करनी है। याद रखिए कोई भी बाय सेल रिकमेंडेशन नहीं है, सिर्फ, सिर्फ और सिर्फ ये एक एनालिसिस है सपोर्ट रेजिस्टेंस ढूँढने की। तो गैस एक्सचेंज उन्होंने पहले ही बना चुका है, number one trading gas exchange है, नंबर ऑफ पार्टिसिपेंट्स भी ज़्यादा है, नंबर ऑफ मेंबर्स भी ज़्यादा है। देखिए GAIL, O N G C, Indian Oil, Adani gas, Torrent gas, इस तरह के क्लाइंट्स हैं इनके पास, नंबर ऑफ मेंबर्स भी ज़्यादा हैं। और अगर आप इनको देखोगे तो इन्होंने अपना जो गोल है वो गवर्नमेंट की गोल के साथ अलाइन कर लिया है। वन नेशन वन गैस अभी जो electricity के लिए चल रहा है उसी बेसिस पे पहले ही चल रही है। 2030 का विजन लेके चल रहे हैं, जहां गवर्नमेंट अपनी जो एनर्जी बास्केट है वो 15% बढ़ानी चाहती है 2030 तक। तो उन्होंने पहले से अलाइन कर लिया है अपने टर्मिनल्स, एलएनजी, जो जितने बेसिस पे गवर्नमेंट इंक्रीज करी जा रही है, इन्होंने अपना प्लेटफॉर्म पहले से रेडी कर दिया है, उसको और मैच्योर करते जाएंगे, इसी तरीके से जाएंगे। गवर्नमेंट के जब आप गोल के साथ अपना गोल आप अलाइन कर लेते हो तो आपके पास जाहिर सी बात है कि आपका गोल भी गवर्नमेंट के साथ इंक्रीज होगा, अगर गवर्नमेंट ठीक करेगी तो। तो इंडियन गैस एक्सचेंज है ही, उसके अलावा इनके पास इंटरनेशनल कार्बन एक्सचेंज भी है जहाँ पर ये भी trading करते हैं। तो ये अगर आप यहाँ भी देखोगे जहाँ ये 2030 की बात कर रहे हैं और काफ़ी आगे तक बढ़े हुए हैं, तो फ्यूचर है, कंपनी डायनामिक है। हम, हमने इसके क्या देख लिए, रिस्क देख लिए, बेनिफिट्स देख लिए, एग्रीगेटर का देख लिया, आपने देख लिया कि CERC क्या कर सकता है, हम रेगुलेटरी भी देख ली और आगे भी देखा कि market coupling के साथ क्या इफेक्ट होगा। लेवल्स हमको पता है, स्टॉक हम इसको इसी तरह चार्ट ड्रॉ करके सेव कर लेंगे तो और भी बेटर है। कैसे लगा वीडियो, कैसी लगी एनालिसिस, जरूर शेयर करिएगा। मिलते हैं किसी अगले वीडियो में। वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।